हेलो प्यारे मित्रों, बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। हमें उम्मीद है कि आपने हमारा video the mayor of CASTERBRIDGE का part one, introductory part of the novel and the characters ये सुना होगा। और आपसे हमने वादा किया था कि हम इसको तीन पार्ट में प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको कॉम्पिटिटिव और एग्ज़ाम, एकेडमिक एग्ज़ाम पर्पस से इसमें हेल्प मिल सके। आपको हमने ये भी वादा किया था कि हम एज़ फार एज पॉसिबल इसका शॉर्ट में हिंदी समरी प्रेजेंट करने के बाद पार्ट थर्ड के रूप में क्रिटिकल एनालिसिस यानी हम प्रेजेंट करेंगे, जिसका एकेडमिक और कॉम्पिटिटिव पर्पस एक बहुत बड़ा आपका उद्देश्य रहेगा, जिससे आपको बहुत बड़ी हेल्प मिलेगी। लेकिन आपको वादा याद है ना मित्रों, बच्चों, आप जो ही पढ़ रहे हैं तो एक तो बात यह है कि आप इस वीडियो को, इन वीडियोज़ को बराबर पूरा सुन रहे होंगे, और नहीं सुन रहे हैं तो बार-बार सुने, बराबर सुने। आपने यदि सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। इससे हमें आपको और भी यानी एकेडमिक और कॉम्पिटिटिव पर्पस से जो रिसेंट प्रेजेंट रनिंग सिलेबस में जो होता है उस पर हम विचार करते हैं, आप तक यानी प्रेजेंट करने का प्रयास करते हैं। इस पार्ट में हम बहुत यानी संक्षिप्त में, पहले पार्ट में इंट्रोडक्टरी पार्ट में हमने नावल का introduction, publication, characters and type of characters की बात की है। आपको हम बहुत शॉर्ट में कहानी से जोड़ने का प्रयास करते हैं और कहानी के कैरेक्टर्स और कहानी की जो इवेंट्स है, नीटिंग ऑफ नावल्स है, उससे जब आप जुड़ेंगे तो आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स है, क्रिटिकल एनालिसिस है, या इसका टेक्सुअल जो फोकस है वो हमें समझ में आने लगेगा और अप्रोच ऑफ नावलिस्ट समझ में आएगा। हम यदि इसकी बात करते हैं तो हमें कहानी जब हम पढ़ते हैं तो हमें मालूम होता है कि इस नावल का जो प्रारंभ है एक इसका जो हीरो हैंच एड जो है, हैंचर्ड अपनी पत्नी सूसन के साथ हमें यानी काम की तलाश में यानी जाते हुए नज़र आते हैं। हैंचर्ड को बाई कैरेक्टर्स हमने लिया और एनालिसिस जब करेंगे तब भी यानी आएगा कि एक युवा है, ट्रेसर है, आपका एक घसियारा है, घास खोदने बेचने का काम करता है जिससे अपनी आजीविका चलाता है। और पत्नी का नाम यानी सूसन है। और जिसे यदि हम एज ए नावल के हीरो और हीरोइन की बात करें, Henchard is a hero and Susan is a heroine. हम देखते हैं कि किस तरह से ये जो दंपति है यात्रा करता जाता है, इनमें दोनों में किसी तरह का कोई यानी ज़्यादा वार्तालाप, प्रेम और इमोशंस, पेशेंस इस तरह की कोई बात नहीं दिखाई जाती है। ये Susan carrying a baby, girl baby, एक यानी जो है लड़की अपनी गोद में लिए आगे बढ़ रही है और इस लड़की का नाम एलिजाबेथ जेन है। और ये किस तरह से आगे जाकर वेडन प्रायर से के जो जगह है जहाँ मेला लगा है वहाँ पहुँचते हैं और वहाँ उस मेले में एक टेंट लगा है और फर्मिटी वमन, उसका यानी ओरिजिनल नाम वमन गुड यानी जो है इनफ, गुड इनफ, ये वर्ड भी आपका सिंबॉलिकल है, ये प्रतीकात्मक है। हम कहानी में पाते हैं कि किस तरह से टेंट में बैठने के बाद हमारा हैंचर्ड यानी बहुत ज़्यादा शराब का सेवन कर लेता है और शराब के बहुत ज़्यादा यानी सेवन करने की वजह से अचानक वह बड़बड़ाने लगता है और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें लगाने लगता है, कोई खरीदेगा, खरीदता है कोई, मैं अपनी पत्नी को बेच रहा हूँ। और इस बात पर टेक्सुअल जब हम नावल में चैप्टर वाइज जब देखते हैं तो इस इंट्रोडक्टरी पार्ट में, इस घटना में हमें लगता है कि सूसन बार बार उसे यानी जो है धीरे से बोलती है, ये कहती है तुमने बहुत ज़्यादा पी ली है, तुम्हें इस तरह से यानी जो है मजाक मजाक होता है, लेकिन ये एक पत्नी की पति के द्वारा बोली लगाने के लिए आवाज़ लगाना, बेचे जाने के लिए आवाज़ लगाना ये ठीक नहीं है, लेकिन वह असहाय होती है। और हम देखते हैं स्टार्टिंग में उस टेंट में, उस फर्मिटी यानी जो है टेंट में अन्य और भी लोग हैं, पहले मजाक उड़ाते हैं, हंसते हैं, लेकिन लास्ट में एक यानी जो है बोली लगाने वाला वहाँ जाता है और उसका नाम है यानी न्यूसन, अ सेलर। एक एक सेलर है, नाविक है, और उसके आने के बाद वो बोली लगाता है और फाइव गिनीज में यानी कहने का मतलब बोली लगा के और वो ऐसे सूसन को अपना यानी जो है खरीद लेता है। हम देखते हैं कि सूसन हैंचर्ड को पत्नी के रूप में उसे ये इशारे करती है और कहती है, हैंचर्ड मुझे तुम्हारे साथ पत्नी के रूप में कुछ न मिला, तुमने मुझे कुछ नहीं दिया सिवाय दुख के। अंततोगत्वा जब वो ये सब नहीं सुनता और उसे फाइव गिनीज प्राप्त कर लेता है, तो सूसन ये सोचती है कि चूंकि उसने यानी जो है बार्गेन्स में खरीदने और बेचने के यानी जो इस व्यापार में जब उससे फाइव गिनीज उसके बदले ले लिए हैं और उसे बेच दिया है, डिक्लेयर कर दिया है, तो वो समझती है कि अब उसका अधिकार है और वो चुपचाप उसके यानी पीछे उसके साथ चल देती है। दरवाजे तक बाहर जाती है, उसे याद आता है बड़े दुखी मन से वो वापस मुड़कर उसके हाथ में जो उसकी यानी जो है शादी की जो अंगूठी है उसे भी वो खोल कर उसकी तरफ फेंक देती है और चुपचाप न्यूसन के साथ चली जाती है। न्यूसन इसे लेकर कनाडा चला जाता है और कनाडा में ये लगभग यानी जो है बारह वर्ष तक वहाँ रहते हैं। ये कनाडा चले जाने के बाद, ये यहाँ से रवाना होने के बाद हम पहले इधर इस बात को समझते हैं। हमारा जो हैंचर्ड है यानी मदहोश हो जाता, बहुत देर तक उस फर्मिटी वमन के टेंट में बैठा रहता है। वहाँ बड़ा यानी अत्यधिक पीने की वजह से वो बहुत ज़्यादा यानी ऐसी स्थिति में है वहाँ से नहीं जाने की। और बहुत देर से, बहुत देर मिड यानी रात्रि, मध्य रात्रि के लगभग वो महिला उसे यानी जो है कहती है, लेकिन वहाँ से चलता नहीं है, वहाँ से जाता नहीं है, तो वो अपनी यानी जो है उसको बंद करके चली जाती है, अरे बेहोश पड़ा रहता है।
सुबह क्या होता है कि जब हमारा हैंचर्ड जब उठता है तो उसे सूसन जो जा चुकी है वो अपनी जेब में हाथ डालता है तो उसे यानी वो फाइव गिनीज जो नोट है वो महसूस होते हैं, उसे सब याद आता है उसने नशे में क्या कर लिया, उसे उसका बेचा जाना ये सब याद आता है। उसी समय उसकी नज़र एक सामने एक चीज़ पर पड़ती है, एक चमकीली सी चीज़ पर, और उसे उसे देखता है तो वो उसकी शादी की अंगूठी है। इस सबसे वो बड़ा दुखी होता है। उस महिला से पूछता है कि यानी वो किधर गए, वो जो आइडिया देती इधर सब तरफ यानी वो उन्हें तलाशता है। बहुत ज़्यादा इधर उधर यानी जो है परेशान होने के बावजूद निराशा हाथ लगती है। वो पास ही के चर्च में जाकर अपने पश्चाताप के रूप में अपने इस यानी कृत्य, इस बुरे कृत्य के बाबत अपने आप में बड़ा दुखी होता है, उसने ये क्या कर दिया। और इस बाबत वो चर्च में यानी उसकी उम्र जो आज वर्तमान में है ट्वेंटी वन ईयर्स तक not to touch hard wine, यानी ये 21 वर्षों तक वो शराब को छुएगा नहीं, ये शपथ लेता है। और सारे प्रयास के बाद वो यानी कैस्टर ब्रिज की तरफ यानी बढ़ता है। ये इधर हमारा हैंचेड की स्थिति है। इधर हम देखते हैं कि वो न्यूसन सेलर सूसन को लेकर, जिसके साथ हम देखते हैं एलिजाबेथ जेन जो हैंचेड की यानी जो है बेटी है उसे लेकर यानी जाता है। बारह वर्ष तक वो कनाडा में जैसे कि एक सामान्य महिला पति के साथ अपने घर को संवारने का काम करती है, सारे डोमेस्टिक काम करती है, एज फार एज पॉसिबल अच्छा सच्चा करने का प्रयास करती है, मैनेज करती है। चूँकि उसने ये देख लिया कि उसने खरीदा है तो उसका अधिकार है वो एक यानी कहने का मतलब वो उसकी खरीद लेने के बाद वो उसकी इच्छा के अनुसार उसका यूज़ करें। शायद उसके अंतर्मन में ये सब चीज़ें चलती तो रहती है, लेकिन वो ओपनली उसे रिएक्ट नहीं करती। बारह वर्ष कनाडा के बाद ये वापस यानी जो है इंग्लैंड आते हैं और यहाँ इंग्लैंड में ये वापस अपना यानी जो है यानी स्थापित जमाते हैं, अपना जो इस्टेब्लिश होते हैं। और ये हमारी जो सूसन है ये बहुत ज़्यादा अंतर्मन से दुखी है। बार बार इसका आत्म जो बोध होता है इसे, वह सोचती है कि उसने ये क्या कर लिया। और इसी बीच वो वहाँ अपने संपर्क में रही एक महिला से, एक सखी से, एक सहेली से, एक नेबरिंग वमन से, पड़ोसी महिला से, यानी इस बारे में अपनी चर्चा करती है, अपने अंतर मन की इस व्यथा को बताती है। और वो महिला भी इसके फेवर में बात करती है कि तुमने क्या किया, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। मीन्स सूसन को वो ये कहती है कि तुम्हें उसे फुली पूर्ण रूपेण यानी एज ए हस्बैंड नहीं स्वीकारना चाहिए, क्योंकि क्रिश्चियनिटी के यानी बियाह पे पूरी तरह से अभी भी हेनचैड ही उसका पति है, वैधानिक तरीके से हेनचैड ही उसका पति है। इन बातों से उसे और ज़्यादा यानी जो है अपना जो अंतर्बोध है, उसकी जो यानी अंतर जो उसकी भावनाएं हैं वो उसे और ज़्यादा कसोटती है और वो ऐसे यानी जो है अंतर मनी मन दुखी होती है। इसी बीच आ, समर जो ही आया, सीजन जो आया, तो न्यूसन आ, अपने जो है आ, उस पर जहाज़ पे समंदर पे काम करने चला जाता है। और ऐसी एक बात फैलती है कि न्यूसन की यानी डूब जाने से मृत्यु हो गई। अब इधर क्या होता है, हमारे यानी जो हीरोइन जो सूसन है उसे पूर्ण रूपेण अब ये लग जाता है कि वो अब इस बात से फ्री है और वो ये मन बनाती है कि पुनः अगेन यानी उसको हेनचार्ड को अपने पति को तलाशा जाए। एलिजाबेथ जेन जो कि अब चूँकि समय गुजर चुका है, 18 वर्ष हो चुके हैं, इस बीच में एक जो घटना है जो बाद में जाकर हमें बिल्कुल पता लगेगी, लेकिन यहाँ हम क्लियर कर लें, ये एलिजाबेथ जेन जो हेनचेड की बेटी है और न्यूसन के खरीदे जाने पर सूसन जो उसके साथ आई है, लेकिन वो तीन महीने के बाद उसकी मृत्यु हो गई है। और जो न्यूसन से यानी पुत्री जो प्राप्त हुई उसका नाम भी सेम एलिजाबेथ जेन है। मीन्स क्या हुआ, ये जो युवती के रूप में एलिजाबेथ जेन जो 18 इयर्स की है, ये न्यूसन नामक उस सेलर की है। और नाम सेम होने की वजह से हमारा नाम पूरे नावल में यही चलेगा एलिजाबेथ जेन, लेकिन हमें यहाँ इंफॉर्मेशन ये हो गई कि वो तीन महीने के बाद Henchard's Elizabeth Jane after three months died.
और ये जो पुत्री आज 18 यानी वर्ष की है, ये न्यूसन यानी उस सेलर की है। इसे सूसन ये कहती है कि कैस्टर ब्रिज में मेरा एक रिश्तेदार है, उसे तलाशने हमें चलें, उसे यानी हम तलाशें, उसे हम मिलें। और ये कहकर इसे यानी जो है अपनी पुत्री के साथ सूसन रवाना होती है। पुनः ये वेडन प्रायर्स जो स्थान है वो मेले वाला, जहाँ पर यानी इसको बेचा गया था, वहाँ पुनः वापस आती है। उस महिला से तलाश करती है, उसके बारे में हेनचार्ड के बारे में पूछती है। उस महिला से जानकारी ये लगती है कि किस तरह से इनके चले जाने के बाद सुबह जब उसे होश हुआ, जब उसे इस बात का पता लगा कि उसने शराब के नशे में जो अपनी पत्नी की बोली लगाई और एक बोली यानी लगाने वाले न्यूसन नाम के सेलर से जो फाइव गिनी उसने ले लिए, उस यानी घटना के बाद उसने बहुत तलाशा और निराश होकर वो कैस्टर ब्रिज की ओर यानी चला गया। और इस जानकारी के साथ ही सूसन और एलिजाबेथ जेन कैस्टर ब्रिज की ओर बढ़ते हैं और तलाशते हुए यहाँ आ जाते हैं। ये यहाँ चूँकि हमने इंट्रोडक्टिव पार्ट में भी आपसे बात की कि पब्लिक यानी जो स्टे के लिए यहाँ पर दो तीन यानी जो होटल्स है, आपका एक सबसे पहला है the Kings arms है, the three mariners है, पीटर यानी जो फिंगर्स है, इस तरह के यानी जो यहाँ पर ये सराय है, इनमें थ्री मेरिनर्स जो कि यानी कहने का मतलब यानी सस्ती है, यहाँ आकर वो रुकते हैं दोनों के। लेकिन उस समय हम कहानी में जब बढ़ते तो एक के बाद एक हमारा जो प्लॉट कंस्ट्रक्शन है बहुत प्यारे तरीके से चलता है। वहाँ हमारा जो कैस्टर ब्रिज है, जो है कैस्टर ब्रिज में जो हमारा हैंचेड है, वो वहाँ से आने के बाद बहुत मेहनत करता है। उसने यानी अनाज का व्यापार स्टार्ट कर दिया है। उस अनाज के व्यापार में वो बहुत यानी बड़ा हो गया और वहाँ की पब्लिक का विश्वास इतना जीत लिया कि वो वहाँ का मेयर चुन लिया गया। जिस समय ये दोनों एलिजाबेथ जेन और सूसन यहाँ आते हैं इसकी तलाश में, तो उस समय वहाँ चूँकि यहाँ इनकी जो फसल है वो ख़राब, अनाज ख़राब हो चुका होता है, तो कुछ बेकर्स और कुछ यानी जो है ख़रीदार जो है इसकी शिकायत करते हैं, वहाँ इसकी चर्चा चलती रहती है और सुसन को ये जानकारी मिल जाती है कि अब उसका पति हैंचर्ड एक बड़ा व्यक्ति बन गया है, नगर का प्रथम नागरिक बन गया है, मेयर बन गया है, वो बड़ा यानी जो है सफल व्यक्ति के रूप में है, उसकी पब्लिक प्रतिष्ठा बढ़ गई है। उसे इस चीज़ से अंतर मन में खुशी होती है। वहाँ ये जब इस होटल में रुकते हैं तो वो ये तलाशने का प्रयास करता है हेंचर्ड, लोगों से पूछता है कि यदि कोई व्यक्ति आप में ऐसा हो जो इस अनाज को बहुत अच्छा कर दे, इसको यानी जो है रिफाइन कर दे, तो ऐसे व्यक्ति की मुझे तलाश है। वहाँ उसी समय एक स्कॉटिश यानी आपका उसका फारफ्रई नाम है, डोनाल्ड फारफ्रई। डोनाल्ड फारफ्रई वहाँ आता है और डोनाल्ड फारफ्रई जो कि एग्रीकल्चर डिप्लोमा डिग्री रखता है इस यानी कार्य में, उसे वो एक स्लिप के द्वारा मैसेज पहुंचाता है कि इस काम को कर सकता है। इससे पहले जोशुआ जोब भी इसके लिए यानी ऑफ़र करता है, लेकिन उसे एक्सेप्ट न करके इसे यानी जो है ले लिया जाता है। इसी होटल में ये आता है, यहाँ ये दोनों एलिजाबेथ जेन सूसन ये वहाँ रुकते हैं। आर्थिक दृष्टि से नावल में इस तरह का बताया गया कि नहीं होने की वजह से वहाँ की जो मैनेजर जो महिला है उससे बात करती है और ये हमारी जो एलिजाबेथ जेन है वो वहाँ अटेंडेंट का काम भी करती है। फारफ्रई से पहली बार मुलाकात होती है। यहाँ हमारी जो सूसन है वह इसे मिलने की योजना बनाती है हेंचर्ड से और हेंचर्ड को स्लिप के माध्यम से रिंग रोड पर ये मिलते हैं। बड़ी भावनात्मक बातें होती है, बड़े इमोशनल एक दूसरे के प्रति। ये जो आपका चैप्टर है उसमें जब दोनों मिलते हैं तो हमारा हेंचर्ड बड़े भावनात्मक तरीके से उससे कहता है, अब मैं नहीं पीता, मैंने पीना छोड़ दिया है। ये पाठकों के दिलों को सीधा सीधा टच करता है, बड़ा स्पर्श करता है। और वो ये बात करने के बाद ये सीक्रेट रखा जाता है एलिजाबेथ जेन से कि वो पति पत्नी ऑलरेडी पति पत्नी है, चूँकि उसे तो एक अपना यानी परिचित और रिश्तेदार होने का नाम लेकर वो यहाँ लेकर आई है और, और यही बात उसको बता रखी है।
हैंचेर्ड इसके रहने की व्यवस्था करता है और इसे यानी कुछ आर्थिक सहायता भी, आर्थिक मदद भी करता है। लेकिन हमारी कहानी में बड़े बार बार ट्विस्ट आते हैं, बार बार कहानी में बड़े हाल्टिंग्स आते हैं, बड़े ट्विस्ट आते हैं। हमारी कहानी आगे बढ़ती है और कहानी में अचानक ट्विस्ट आता है। हम जैसे आगे बढ़ते रहते हैं, कहानी में ट्विस्ट आता है। यहाँ ये जो पीरियड है कैस्टर ब्रिज में हैंचेर्ड का आना और अपनी मेहनत करते करते अपने इस व्यापार, अनाज के व्यापार में बड़ा यानी बनना, मेयर बनना, पब्लिक का कॉन्फिडेंस जीतना। इसी बीच में इसके साथ एक घटना इधर हो चुकी होती है। अपने व्यापार के क्रम में जब उसका इधर आना जाना रहता है तो जर्सी जो स्थान है जहाँ पर इसका व्यापार के क्रम में जाना आना हुआ, एक बार इसकी वहाँ पर यानी स्वास्थ्य खराब, बीमार हो गया और उस समय इसकी सुश्रूषा और इसकी देख रेख एक महिला, एक विधवा मिलिट्री मैन की यानी जो विधवा जिसका नाम इसमें हमने इंट्रोडक्टरी पार्ट में कर लिया, लूसेटा नाम की महिला इसके संपर्क में आती है, वो इसकी देख रेख करती है, इसकी केयर करती है और इसी बीच इन दोनों में यानी प्रेम हो जाता है, एक दूसरे के प्रति प्रेम में नज़दीक आ चुके होते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ हमें ये स्पष्ट दिखाई देती है, ये स्पष्ट है कि हैंचेर्ड उसे ये बताता तो है, लेकिन ऑलरेडी वो ये क्लियर कर देता है that he is already married, और यदि इस बीच उसकी पत्नी आ गई तो उसे शादी नहीं करेगा, ये बात उसने ओपन बता रखी है वहाँ पर। इधर हम देखेंगे डोनाल्ड फारफ्रे का यहाँ से अपॉइंट करने के मित्र के रूप में, अपने असिस्टेंट के रूप में, पार्टनर के रूप में फारफ्रे की होशियारी और उसके यानी अच्छा देख रेख, अच्छी परफॉर्मेंस की वजह से कारोबार बहुत बढ़ता है। इधर इनके आने की वजह से फारफ्रई और एलिजाबेथ जेन का भी थोड़ा एक दूसरे के प्रति झुकाव दिखाई देता है। इसमें कुछ ऐसी घटना होती है कि स्वयं सूसन के द्वारा एक बार एलिजाबेथ जेन को मिस्टीरियसली एक लेटर के द्वारा डोनाल्ड फारफ्रई के संपर्क में आने के लिए भेजा जाता। सो सो बहुत सारी घटनाएं। हमारा चूंकि इस वीडियो में पर्पज़ मित्रों बहुत बारीकी से टचिंग लाइन से डील करना है, आउटलाइन से डील करना है। अदरवाइज हम जानते हैं 45 चैप्टर्स का ये जो नावल है ये बहुत यानी डिटेल में हम चलेंगे, ये हमें टेक्सचुअल में आपको मिलेगा, हम तो शॉर्ट में इस को आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ ये सूसन और हेंचेड एक बहुत बढ़िया डिसीजन ये लेते हैं कि हम पब्लिक की नज़र में अनऑथराइज यानी रहने के बजाय, ताकि आपका सम्मान नहीं जाए और इसका यानी बुरा असर उनकी जो बेटी है एलिजाबेथ जेन उस पर नहीं जाए, इसके लिए हम लीगली शादी करते हैं। और उन्होंने डिसाइड किया भी, और बाद में जाकर इन दोनों ने पब्लिक की नज़र में यानी शादी भी की। Already they are husband and wife, but for the sake of Elizabeth Jane very first, सबसे पहला इस शादी का मेन उद्देश्य जो रहा वो तो एलिजाबेथ जेन के यानी जो है भविष्य को लेकर रहा, जिसमें सूसन ने बहुत ज़्यादा इस बात का ध्यान रखा और हेंचेड ने भी साथ दिया। लेकिन इधर बढ़ते व्यवसाय के क्रम में कुछ ऐसे बीच-बीच में यानी घटनाएं रही जिनकी वजह से हम आगे जाकर इस नावल को ऐसा पाते हैं कि ये ट्रेजिक यानी टर्न पर चला जाता है। डोनाल्ड फारफ्रई का एलिजाबेथ जेन से मिलना नंबर एक, नंबर दो हमारे जोसेफ जो का इस कार्य के लिए हेंचेड के द्वारा अपॉइंट नहीं करना, और एक घटना इसके द्वारा एबेल की इंसल्ट करना, ये सारी घटनाएं ऐसी है जो उसका डाउनफॉल लाना स्टार्ट करती है। डोनाल्ड फारफ्रई और हेंचेड के बीच में हाँ उन दोनों का जो व्यवसाय दोनों के पार्टनर के रूप में चल रहा उसमें व्यवधान आ जाना। इसमें एक और गलती से ये होती है, एक भविष्य यानी वक्ता वहाँ घोषणा करता है कि अगला सीजन बहुत अच्छा होगा, बहुत ज़्यादा अनाज खरीद लेता है और अनाज बहुत ज़्यादा खरीद लेते हैं, मौसम अच्छा रहता है, ख़राब नहीं होता। जैसा इंचार्ज ने सोचा था कि बहुत ज़्यादा रेट में यानी अनाज बेचेगा तो उसे बहुत यानी नुकसान होना स्टार्ट होता है। डोनाल्ड फारफ्रई के द्वारा इन दोनों के बीच में चलते हुए एक बार जब उसने इसको एबेल को बहुत ज़्यादा यानी फटकारा, दोनों में कहा सुनी हो जाती है। इसे लेकर एलिजाबेथ जेन को भी लेकर एक दो बार इस तरह की यानी घटना होती है और वो दोनों सेपरेट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। वो अपना बिजनेस अपने इंडिविजुअल तरीके से खड़ा कर लेता है। और होता ये है कि Donald Farfrae day and night, अब उसका व्यवसाय इससे बहुत बड़ा हो जाता। इधर हेनचार्ड का व्यवसाय, पब्लिक रेपुटेशन भी यानी गिरना स्टार्ट हो जाती है। चूँकि यहाँ हम देखेंगे सूसन का स्वास्थ्य डे बाय डे दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है। यहाँ सूसन बड़ी चिंतित है एलिजाबेथ जेन को लेकर, और इसलिए उसने जब ये देखा, ये समझा, ये उसे महसूस हुआ कि शायद वो मर सकती है, तो उसने एक लेटर तैयार किया। उस लेटर में the secret of Elizabeth Jane death, उसकी एलिजाबेथ जेन की यानी मृत्यु का सीक्रेट लिखा और उसमें लिखा कि किस तरह से एलिजाबेथ जेन जो उनकी ओन डॉटर अपनी यानी पुत्री थी, तीन महीने के बाद उस बेचने की घटना की तीन महीने के बाद उसकी मृत्यु हो गई। और ये जो एलिजाबेथ जेन जो है अट्ठारह वर्ष की युवती, ये उस न्यू सन सेलर की बेटी है, ये तुम्हारी बेटी नहीं है। ये उसमें सीक्रेट लिखा, लेकिन लिफाफे के अंदर ये रखने के बाद उसके ऊपर ये लिखा कि ये पत्र एलिजाबेथ जेन की शादी के दिन से पहले नहीं खोला जाए, उसी दिन खोला जाए। परंतु इस लेटर को हैंचेड खोल कर पढ़ लेता है और परिणाम स्वरूप क्या होता है कि एलिजाबेथ जेन का जो पहले उसके प्रति जो प्यार था उसमें अंतर आ जाता है। ये एलिजाबेथ जेन महसूस करना स्टार्ट कर देती है और इसकी सूसन की मृत्यु हो जाती है। सूसन की मृत्यु होने के बाद एक दिन सूसन की जो कब्र है जहाँ एलिजाबेथ जेन बैठी होती है, इसे वहाँ बेंच पर एक महिला से मुलाकात होती है और वो लूसेटा है। लूसेटा अपना परिचय, अपनी बात बताती है। ये चूँकि एलिजाबेथ जेन इस बात से बड़ी दुखी है उसके व्यवहार से, उसने एक दो बार डोनाल्ड फारफ्रे के साथ इसका मिलना जुलना, उसे एक घटना पुस्तक लेने वाली, एक घटना एक पार्टी में डांस करते समय उसे यानी जो है डांटना, ये सब चीज़ें बड़ा यानी दोनों में डिस्प्यूट और डिससेटिस्फेक्शन का कारण है। हम कहानी को बहुत स्पीडली, बहुत शॉर्ट में हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से इधर लूसेटा लूसेटा और हेंचार्ड के बीच जो उस समय का प्रेम था, जब परवान पे चढ़ा, इन्होंने लेटर्स एक्सचेंज किए। यहाँ डोनाल्ड फारफ्रई प्रतिद्वंदी के रूप में खड़ा हो गया, व्यवसाय में यह प्रतिद्वंदी हो गया, प्रेम में प्रतिद्वंदी हो गया। क्योंकि हम वहाँ देखते हैं लूसेटा जिस महिला से हेंचर्ड का प्रेम था, वहाँ उस सूसन की कब्र पर एलिजाबेथ के उस महिला की मुलाकात के बाद इसका हम देखते हैं कहानी में कि वहाँ जाना पाया जाता, उसके साथ रहना पाया जाता है, जिसमें हेंचर्ड के द्वारा उसको इसलिए अनुमति दे दी गई, उसने ये सोचा था कि इसके बहाने उसका वहाँ आना जाना रहेगा और कोई यानी उस पर शक भी नहीं करेंगे। लेकिन वहाँ डोनाल्ड फारफ्रे का भी आना जाना है। और कहानी में ट्विस्ट देखें आप, Henchard loves Lucetta, they are in love already, but here हम क्या पाते हैं कि Donald Farfrae also in love with Lucetta. Donald Farfrae is also devoted to Elizabeth Jane. Elizabeth Jane की तरफ भी उसका यानी आकर्षण है, लूसेटा से उसका यानी प्रेम हो जाता है। और बात बड़ी ये हो जाती है कि सीक्रेटली हेंचेड को बताए बिना उधर डोनाल्ड फारफ्रेई ने लूसेटा से शादी कर ली है। इधर हम क्या देखते हैं कि लूसेटा को हेंचेड की इन एक्टिविटीज़ पर भी थोड़ा शक होता है, उसे परेशान होती है। उसे दूसरी चीज़ ये कि वो स्वास्थ्य में वो भी अपने आप को देखती है कि उसका स्वास्थ्य भी ख़राब हो रहा है। तो वो उससे उसके लव लेटर्स जो लिख के थे इसने ऐसे दिए थे उनको मांगती है। इधर हमारे हेंचेड से गलती हो जाती है कि हेंचेड का कारोबार बिल्कुल डाउन हो जाता है, हेंचेड का यानी जो है घर बिक जाता है, उसका व्यवसाय बिल्कुल डाउन आ जाता है। अब तो ऐसी स्थिति हो जाती है वो हैंड टू माउथ हो गया। और भाग्य का क्रंदन इस कहानी में बताया, भाग्य के हाथों मनुष्य कठपुतली। हेंचेड से सबसे बड़ी गलती ये हो गई कि अपने ही व्यवसाय में कुछ गलतियों की वजह से उसने अपने प्रतिद्वंदी के रूप में डोनाल्ड फारफ्रे को खड़ा कर लिया।
दूसरी गलती ये हो गई कि इसने डोनाल्ड फारफ्रेई से अपने व्यक्तिगत रिश्तों की चर्चा की। उसने ये बता दिया कि ये महिला जिसके साथ वो अब रह रहा है ये उसकी पत्नी है, ये उसकी बेटी है, उसे क्या करना चाहिए। ये सब चीज़ें बाद में जाकर मूल रूप से कारण बनती है। उसके बाद उसने ये अपने प्रेम मोहब्बत की बातें, लुसेटा और उसके प्रेम की बातें उसने बाद में अपने उस मकान मालिक से जिसके यहाँ वो अंततोगत्वा किराए पर रहने लगा था, डोनाल्ड फारफ्रेई के यहाँ नौकरी करने लगा है, उस समय भी इसने ये बातें शेयर कर ली। और इससे भी बड़ी बात ये हुई कि वो न्यूज़ नामक जो सेलर जिसकी मरने की अफवाह हुई थी और इसी वजह से सूसन एलिजाबेथ जैन को लेकर हेंचार्ड को तलाशती यहाँ आई है और ये सारा हुआ है, उसने उससे भी झूठ बोला। उसने ये कहा कि ये तुम्हारी बेटी नहीं है, मेरी बेटी है। और बाद में उसको पता लग जाता है, एलिजाबेथ को भी ये पता लगता है, इस वजह से एलिजाबेथ भी बहुत ज़्यादा उससे रुष्ट है, उससे नाराज़ है। ये सब चीज़ें। लेकिन हम यदि कहानी की ओर बढ़ते हैं तो ये उसने सोचा था कि ऐसी परिस्थिति में जब सब तरफ से वो निराश है, दुखी है, उसका भाग्य बहुत ख़राब चल रहा है, लेकिन ये एलिजाबेथ जैन जो उसकी बेटी है वो उसको उसका सहारा बनेगी अपने यानी अंतिम यानी जो है क्षणों का, अपने बुढ़ापे का। लेकिन वहाँ भी एक सीक्रेट और एक ट्रेजेडी हुई कि किस तरह से सूसन ने जो लेटर लिखा जिसमें बताया था, तो ये सब चीज़ें ऐसी बन जाती हैं। हम बात कर रहे हैं कि उसके लव लेटर्स को जब पब्लिकली पढ़ लिया जाता है, वे जो बुरे लोग हैं वो एक योजना बनाते हैं इसे बदनाम करने की और पब्लिकली स्किमिटी राइड नाम से वो जुलूस वहाँ निकाला करते हैं किसी को बदनाम करने का, जिस पे जिसके अगेंस्ट वो निकालते हैं उस व्यक्ति के पुतले बनाकर गधों पे बैठा के वो निकालते हैं। उन्होंने ऐसा ही किया, हैनचैड और लुसेटा के दोनों के पुतले बनाकर गधों पर जुलूस निकाल रहे हैं और ये लुसेटा देख लेती है और इससे लुसेटा को बड़ा धक्का लगता है, लुसेटा की भी मृत्यु हो जाती है। हमारा हेनचार्ड बहुत दुखी है। इधर हम देखते हैं कि डोनाल्ड फारफ्रेई और एलिजाबेथ जेन बहुत ज़्यादा नज़दीक हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा कांटेक्ट में आ जाते हैं। एलिजाबेथ जेन का भी फेवर फाल्टफ्रेई की तरफ हो जाता है।
ये सब देखते हुए अब हमारा हैंचर्ड पूरी तरह से दुखी हो जाता है। वो यहाँ रहना नहीं चाहता, ऐसा मन करता है कि कहीं चला जाए और वास्तव में वहाँ से निकल जाता है। इधर हम देखते हैं कि वो इधर उधर घूमता रहता है, लगभग वो as a stray without any purpose, बिना किसी उद्देश्य के जीवन के थपेड़े खाता सोलह दिनों तक इधर उधर यानी जो है घूमता यात्रा करता है। लेकिन अंतिम रूप से जब वो जाता है, उससे पहले उसे डोनाल्ड फारफ्रई और एलिजाबेथ जेन की शादी का यानी पता लगता है। अंतर्मन नहीं मानता है कि वह उसे अंततोगत्वा माफ़ी मांगेगा और उसे यानी कुछ उपहार देगा। तो उसने एक इसमें जिक्र आया है गोल्डन फ्लिंच, गोल्ड फ्लिंच, एक बर्ड, एक पिंजरा वो लेता है उपहार के रूप में वहाँ जाता है। बहुत ऐसा बताया कि बार बार उसका मन नहीं करता, फिर उसका मन कहता है कि वो एक बार उसे मिल ले, उसे दे दें। और किस तरह से जब वो गिफ्ट को लेकर वहाँ ये इनकी शादी का जब कार्यक्रम चलता रहता है, पहुँचता है तो एक कक्ष में जहाँ एंटर करता वहीं उस पिंजड़े को छोड़ देता है। एलिजाबेथ जेन उसे भला बुरा कहती है, बहुत सारा उन दोनों के बीच में होता है। अंततोगत्वा वो बहुत दुखी निराश होकर चल देता है और वैगडन की तरह साउथ पार्ट की तरफ वो बढ़ जाता है और वहाँ लोगों से यानी जो है लोगों ने देखा उसको बढ़ते हुए। अंततोगत्वा एबेल जो इस कहानी में अंत में भी उसका एक हेल्पर के रूप में बताया गया, उसके कॉटेज में उसकी यानी मृत्यु हो जाती है। उधर डोनाल्ड फारफ्रे एलिजाबेथ जेन को जब ये पता लगता है कि उसकी स्थिति ये है, वो यानी इधर गया है, उसे तलाशते हैं, वे दोनों भी यानी तलाशते हुए भागते हुए इसे तलाशते तलाशते वहाँ पर पहुँचते हैं और पाते हैं कि एबल की कॉटेज में उसे मृत पाते हैं। उसकी जेब में जब हाथ डालते हैं तो उसका एक वसीयत मिलती है, उसमें उसकी विल, उसकी वसीयत मिलती है। माइकल अपनी एक वसीयत लिख कर गया, जो इस नावल का अपने आप में बहुत बड़ा सारांश भी है और मैसेज भी है इसका। इस नावल का यदि हम ये कहें कि इस नावल का एक प्रकार से हार्ट है।
The will of Michael itself to be regarded the nutshell और the heart of this novel, इस नावल का हार्ट। उसमें पांच वो अपनी इच्छाएं, पांच अपनी वसीयत लिख कर गया है। पहली, सबसे पहले उसकी शर्त थी जो मित्रों बच्चों हमें याद रखने की, कॉम्पिटिटिव पर्पस से, एकेडमिक पर्पस से हमें याद रखनी पड़ेगी, हमारे क्वेश्चन आंसर्स में शामिल होगी। क्या? सबसे पहली बात ये, एलिजाबेथ जेन और फारफ्रई को मेरी मौत की खबर न दी जाए। एलिजाबेथ जेन और फारफ्रई को मेरी मौत की खबर न दी जाए अथवा न वो मेरे लिए दुख व्यक्त करें। नंबर एक। नंबर दो, उसे पवित्र भूमि में दफन न किया जाए। नंबर थर्ड, गिरजाघर के अधिकारी को मेरे लिए घंटी बजाने को न कहा जाए। नेक्स्ट, कोई मेरे शव को न देखे। नेक्स्ट, मेरी कब्र पर किसी प्रकार के खुशबूदार, किसी प्रकार के फूल पौधे नहीं लगाए जाए। कोई मार्नर मेरे अंतिम संस्कार के समय यानी जनाजे के पीछे न चले। ये मेरे नाम पर मैं अपने हाथों से अपना नाम लिखकर इसे पुष्ट करता हूँ। ये एक वसीयत उसे उसकी जेब में मिलती है और इसी के साथ इस नाटक का अंत हो जाता है। इस नाटक में थॉमस हार्डी ने as a substance of the life जो कहा, हमने इंट्रोडक्टिव फर्स्ट पार्ट में भी बात की है, प्रोबेबली the message is कि किस तरह से भाग्य क्या तो सफर एज ए ट्रेजिक हीरो उसकी मृत्यु होती है लाइफ में, वापस जहाँ से स्टार्ट हुआ था एक घसियारे के रूप में, अंत तो गत्वा भी जब वो वैगडन की तरफ बढ़ता है, यहाँ से कैस्टर ब्रिज के इस पार्ट की ओर जाता है अंत में, तो पुनः वापस घसियारा का स्वरूप रखकर ही वो आप अपने आप में जाता, पहले जैसे रूप में आ गया। तो यहाँ ये बात पूरी तरह से चरितार्थ होती है। Happiness is an occasional gusto in the general drama of human life, human tragedy. खुशी मानव जीवन त्रासदी में एक मात्र लम्हा है। संपूर्ण जीवन मनुष्य को ऐसे ही यानी पीड़ित होना पड़ता है। इसमें न तो भाग्य और न कोई ये ईश्वरीय ताकत, मोस्टली ज़्यादातर हम जीवन में 99% मनुष्य अपने ही किए का भोगता है और उसे अपने इन सारी गलतियों का नुकसान पूरी ज़िंदगी सफ़र होकर और ट्रेजिकली मर कर ही यानी चुकाना होता है। That is the summary. I think it will be enough, everything is clear. हमने बहुत ज़्यादा शॉर्ट में इसको प्रेजेंट करने का प्रयास किया है। मुझे उम्मीद है कि अब आप जब हमारे एनालिसिस, क्रिटिकल एनालिसिस को जब लेंगे inch by inch for the purpose of competitive exam, academic exam and literary purpose, you will be beneficiary, I promise. Okay, thank you for watching.